नमस्कार दोतो सब सब पहले आज की मार्केट की बात करेंगे तो आज हम लोग को निफ्टी फिटी में अच्छा तेजी देखने को मिलता है और मार्केट करीब 16,052 के लेवल्स पे बंध होता है 110 पॉइंट का अच्छा हम लोग को देजी देखने को मिला और पर्फेक्ट हैमर कैंडल हम लोग को बनते हुए दिखता है कले की वीडियो में बात किये थे यहां पर पिवर्ट सपोर्ट है 20 के मुविं एवरेज के ऊपर प्राइस चल रहा है तो यहां पर हम लोग को कुछ सपोर्ट डिख सकता है तो अगर निफ्टी बीज में दुस्तों अगर फ्रेस एंटी लेना था तो इस लेवल पर आप लोग बाई करके चल सकते थे लेकिन इन दो लेवल पर हम लोग पहले भी डिसकस कर चुके थे कि 15,000 और 15,900 के लेवल पर अगर निफ्टी बीज एटीफ को अगर बाई किये है तो यहां पर आपको बाई करने का जरूत नहीं है लेकिन ऊपर के प्राइस एफटे हुए है तो यहां पर जरूर से एवरेज कर लेना चाहिए तो एक बार फिर से अपने मेथट को डिसकस कर लेते हैं एक 20 का मुविंग एवरेज यूज करते हैं जो कि आपको ब्लू लाइ करना चाहिए लेकिन बार बार डाउंट्रेंड में लोग करना है इसका हम लोग अपने पिछले वीडियो में भी बात करते थे तो इन दो लेवल्स पर हम लोग बाई करने के लिभी बूले थे 15900 पर अच्छा सपोर्ट था उसके बाद और भी मार्केट नीचे आता हुए द सपोर्ट दिखता है तो अगर अभी तक निफ्टी बीज एटीएफ में अवरेज नहीं किया है या फ्रेस इंट्री आपको लेना है तो एक बड़ा सा ग्रीन केंडल एक दो परशेंट का आपको निफ्टी 50 में कल फिर से देखने को मिलता है तो एवरेज कर सकते हैं पढ़ पहला स्टॉक के बारे में बात करेंगे विप्रो के बारे में देश की तिसरी सबसे बड़ी आइटी कंपनी बहुत ही संदार हम लों को रिटन कोविट के बाद निकाल करके दिया था प्राइस टूहंड़ेट इस के मुफिंग अबरेज से बहुत ही ऊपर चल रहा था उसक की बेरिस पैटरन है उसका ब्रेकाउट नीचे के तरफ होता है तो और भी हम लोग को विप्रो में लगातार गिरावट होते वे दिख रहा है फिलहाल की बात करें तो 20 का मुविंग अबरे नीचे की तरफ इनकलाइन है तो और भी गिरावट का पॉसिबिलिटी है और चाड़ता है तो बीप्रो में इन दो लेवल्स पे आपको अबरेज करना होगा अगर उपर के प्राइस पीकडर हो यह समय के मग चले और किसी pivot से टकराता है और double top जैसा formation आपको दिखे तो कुछ profit book कर लेने चाहिए फिल हाल की बात करें तो विप्रो में लगतार बहुत ही बड़ा correction देखने को मिला और price 200 days के मुझे अब इसके करीब में आ चुका है weekly chart पे तो इन location पे हम लोग lump sum करने के लिए भी बोलते हैं बड़ा quantity भी आप लोग विप्रो में इस level पे बाई करके चल सकते हैं क्योंकि price 200 days के मुझे अब इसके करीब में आ चुका है weekly chart पे daily chart पे हम लोग SIP माध्यम से investment करने के लिए बोलते हैं weekly chart पे अगर 200 days के मुझे अब इसके करीब में आता है तो बड़ा quantity भी आप लोग buy करके चल सकते हैं यहां से भी NLS गलत सा भी सो सकता है और price नीचे भी आ सकता है दोनों possibility होता है लेकिन हम लोग यहां पर buy करेंगे quality stock में डढ़ना नहीं है अगर उपर के price पर फसर हुए है तो जरूर से average हम लोग को करना चाहिए और next stock जिसको आपको buying radar में रखना है सामदार IT stock है latent view के अगर बात कर रहे हैं लिस्टिंग के बाद से ही बहुत ही खराब return निकल करें दिया है और लगतार हम लोगो price नीचे आते हुए दिख रहा है फिलहाल की बात करें तो price 352 का भी चल रहा है और price 20 के moving average की उपर closing दे चुका है perfect camera candle था पिछले दिन उसकी बाद आज भी हम लोगो 4% का बढ़िया green candle देखने को मिला उतना तो perfect green candle नहीं है लेकिन तभी 4% का बढ़ा candle हम लोगो देखने को मिल रहा है तो अगर latent view में next एक और भी बढ़ा green candle हम लोगो देखने को मिलता है 2-3% का अगर बढ़िया सा green candle आपको मिल जाता है उस candle में आपको latent view buy करके चलना चाहिए यहां से 60 के उपर लेवल पर आप लोग बाई करके चल सकते हैं यहां पर थोड़ा बहुत स्मॉल रेजिस्टेंस है लेकिन इसको जैसे ही ब्रेक करेगा उपर की तरह हम लोग को मेंटम देखने को मिलेगा लेटेंट व्यू में वहीं कर लेटेंट व्यू कि अगर फाइनेंसियल की अच्छा करोड के करीब तो अच्छा इंक्रीज हम लोग को लिनियर इंक्रीज देखने को मिलरहे है और विच में एक साल हम लोग को डिप आते हुए दिखा था कोवीड का दौर दोर भी चल ला था उसके बाद अच्छा 30 को मिल रहा हैसी करण लेटेंट व्यू बहूत ही नहीं है तो अच्छा स्टेवल प्रोमोटर का होल्डिंग हम लोगों को देखने को मिल रहा है वहीं एफ आइस की बात करें तो एफ आइस ने लगतार इस्टेक घटाया है तू परसेंट का पहले होल्डिंग था फिर वन पॉइंट पॉइंट फॉइन परसेंट का फिर पर स्थ है वहीं एक करें ठाइज हैं तो इस्ति हम लोगो को करने का सूचना है लेकिन इस बात का ध्यान रखना हैं कध k cope थ्री पर्शन के करीब ही होल्डिंग FIHDI का है इस बारे में हम लोग को जरूर से ध्यान में रखना चाहिए और नेक्स स्टॉक की बात करेंगे जिसमें लगतार हम लोग को तेजी देखने को मिल रहा है इंदुस्तानी उनुलिवर की बात कर रहे हैं देश का सबसे बड़ा FM 934 के प्राइस तक भी हम लोग को आते हुए दिखता है तो यहां पर हम लोग बोले थे दोस्तों कि कुछ आप लोग बाई कर सकते हैं डबलू पैटन हम लोग को जैसा दिख रहा था एक्टिवल के अगर बात करें तो परफेक्ट आप लोग को इंट्री मिल सकता था अगर इस लेवल पर आप लोग बाई करते नाइंटीन हड़ेट के लेवल पर तो अच्छा है इंट्री आप लोग को मिलता और बढ़ियां आप लोग यहां पर मोमेंटम में बैठे रहते हैं उसके बाद अभी फिलहाल की बात करें तो प्राइस टूहाल ही क्रॉस किया है 20 का मु मुविंग एवरेज तक हम लोग को सपोर्ट लेते हुए दिखता है थोड़ा बहुत करेक्शन के बाद तब हम लोग बाई करेंगे एच्वल में नहीं तो अभी थोड़ा वेट कर सकते हैं और इस रेजिस्टेंस करीब 2570 के रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है तो नेक्स ले और भी अपना क्वांटेटी को एच्वल में इंक्रीज कर सकते हैं लॉंग टरम में अच्छा वेल्थ पर क्रियेट करके देगा संदार एफम से जी स्टॉक है बहुत ही खास रेटन पिछले कुछ समय से निकाल करके नहीं दिया था लगातार एफम से जी सेक्टर में हम लो को लगातार साइडवेस मोमेंटम ही कोटक बैंक में चलते हुए दिख रहा है फिलहाल की बात करें तो प्राइस टूहंड़ेट के मुविंग अबर से बहुत ही नीचे आता है और यहां पे हम लोग को पीवट का सपोर्ट दिखता है तो इसलिए बोलता है पीवट के सपोर में हम लोग को अगर फ्रेस एंट्री भी बनाना है दोस्तों कोटक बैंक की अगर बात करें तो थोड़ा बहुत आप लोगो वेट करना पड़ सकता है क्योंकि अभी 20 का मुविंग एवरेट पर्फेक्टली इंकलाइंड नहीं है थोड़ा बहुत हम लोग को नियर टम में क करेक्शन देखने को मिलता है तब हम लोग बाई करेंगे 20 के मुविंग एवरेट के करीब में आने दीचिए और इंगल्फिंग पैटन आपको दिखता है एक रेट केंडल उसकी बड़ा सा ग्रीन केंडल उसको इंगल्फ करते हुए दिखता है तब आप लोग को दूबज कि आप करीब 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 तो यह के पास करीब 40.86 का हो दिंग है और पिछले कोटर में 42.06 का हो दिखता है तो देखे कंतर कम लोग देख रहे हैं और यह स्टेक कम करते जा रहे हैं तेकिन अभी बहुत ही बड़ा ओलिंग यह को दो ओसे बढ़ाया है quarter on quarter basis पे एफई एस्टेक सेल कर रहे हैं और बढ़ाते जा रहे हैं अभी डियाइज की बास कर तो 16.60% का होल्डिंग दियाइज के पास है जो की बहुत यह ची बात है वहीं अगर पब्लिक की बात करें तो पब्लिक के पास 16.56% का होल्डिंग है तो 57% के ऊपर ह की बहुत ही खास है दोस्तों को टेक बैंक में भी आप लोग लॉंग टम के पॉइंट अभी उसे बाई करके चल सकते हैं बहुत ही संदार है लॉंग टम में अच्छा विडियो अच्छा लगता होगा वीडियो अच्छा लगता हो लाइक कर दिजेगा चैनल को छ्राओ कि बाते हैं